तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल Work यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अगर आपका Table Fan, वॉल फैन या फिर एग्जॉस्ट फैन उल्टा चल रहा है तो इसके Connection को सीधा कैसे करना है, डायरेक्शन को सीधा कैसे करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो आपको Table Fan दिखाई दे रहा है, देखिए जैसे मैंने चलाया यहाँ पर जो Table Fan चल तो रहा है बट जो हवा है पीछे की तरफ आ रही है, सामने की तरफ नहीं आ रही। इसका मतलब जो हमारा Table Fan है वो उल्टा चल रहा है, पीछे की तरफ हवा दे रहा है। तो इसके Connection को सीधा कैसे करना है इसके बारे में बताते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको बंद कर दिया। यहाँ पर जो अभी फ़ैन हमारा चल रहा है वो देखिए उल्टे डायरेक्शन में चल रहा है, घड़ी जैसे चलती है उसके उल्टे डायरेक्शन में चल रहा है। देखिए दोबारा चला के दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए उल्टे डायरेक्शन में चल रहा है। ये जो Table Fan है वो सीधे डायरेक्शन में चलनी चाहिए, जिस हिसाब से इसकी पंखड़ी लगी हुई है। तो हवा के हिसाब से आपको पता चल जाएगा हवा पीछे की तरफ दे रहा है या सामने की तरफ दे रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर जो इसके मोटर का Connection होता है उसको चेक करना है। यहाँ पर ज़्यादातर Table Fan में मोटर Connection फ़ैन के बैक साइड में होता है, किसी किसी में नीचे भी Connection होता है। तो सबसे पहले आपको जो फ़ैन लगा हुआ है उसके बैक साइड में जो आपको कवर दिखाई दे रहा है उसको खोल के चेक करना है। तो यहाँ पर इसे खोलने के लिए हम एक स्क्रू ड्राइवर या फिर टेस्टर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं टेस्टर की सहायता से जो पीछे एक स्क्रू लगा हुआ है उसको खोल लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्क्रू को खोल दिया। यहाँ पर देखिए पीछे आपको कैपेसिटर लगा हुआ दिखाई दे रहा है और इसी के साथ में यहाँ पर मोटर के अंदर से वाइंडिंग की वायर दिखाई दे रही है। इसमें कैपेसिटर की वायर और मेन सप्लाई की वायर कनेक्ट हो रखी है। सबसे पहले आपको मोटर में ये चेक कर लेना मेन सप्लाई की तार कौन सी है और वाइंडिंग की तार कौन सी है और कैपेसिटर की तार कौन कौन सी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा और पास कर लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पर सही से समझा सकूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं जो नीचे से वायर आ रही है, मेन सप्लाई की वायर आ रही है जो कि और थ्री स्पीड स्विच से आ रही है। यहाँ पर आपको दो वायर दिखाई दे रही है मेन सप्लाई की और इसी के साथ यहाँ पर आपको तीन तार और दिखाई दे रही है जिसमें एक लाल तार है जो कि कैपेसिटर की तार के साथ में कनेक्ट है और एक पीला तार है और एक काला तार है। यहाँ पर जो तीन वायर आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है ये वाइंडिंग के अंदर से आई है, पीला और एक लाल और एक काला तार है। तो यहाँ पर हम कैपेसिटर की वायर को भी देखते हैं। यहाँ पर जो कैपेसिटर की दो वायर है, यहाँ पर एक लाल तार के साथ में कनेक्ट है और एक पीले तार के साथ में कनेक्ट है और इसी के साथ में यहाँ पर मेन सप्लाई की एक तार पीले तार के साथ में कनेक्ट हो रखी है। तो आपको चेक कर लेना है। हमें ये ध्यान रखना है जो कैपेसिटर की वायर कनेक्ट होती है वाइंडिंग की वायर से, उसी के साथ मेन सप्लाई की वायर जो कैपेसिटर की वायर के साथ में कनेक्ट होती है, हमें क्या करना है उस मेन सप्लाई को कैपेसिटर की वायर से अलग कर देना है और जो कैपेसिटर की दूसरी वायर है उसके साथ में हमें इसे कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए पीले वाले तार से मेन सप्लाई की एक तार कनेक्ट हो रखी है जिसमें कैपेसिटर की तार भी है। हमें क्या करना है पीले वाले तार से इस मेन सप्लाई की तार को निकाल देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस पीले वाले तार से जिसमें कैपेसिटर की तार भी कनेक्ट थी, इसको यहाँ पर मैंने मेन सप्लाई की तार को पीले वाले तार से हटा दिया है। अब हमें इस लाल वाले तार से इसे ज्वाइंट कर देना जिसमें कैपेसिटर की तार भी कनेक्ट है। अब इस पीले वाले तार पे हम टेप लगा देते हैं। यहाँ पर हमने मेन सप्लाई की वायर को पीले वाले टेप से हटा दिया है क्योंकि इस पर मोटर उल्टी चल रही थी। अब हमें इस लाल वाले तार पे मेन सप्लाई की दूसरी तार को लगानी है जो कि हमने यहाँ पर पीले वाले तार से निकाला था। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस पर से टेप हटा दिया है और यहाँ पर जो मेन सप्लाई की जो वायर है जो कि हमने पीले वाले तार से निकाला है उसे हम इस लाल वाले तार से जॉइंट कर देंगे। देखिए यहाँ पर जॉइंट कर दिया। बस हमें इतना देखना होता है जो कैपेसिटर की वायर है जिस पे मेन सप्लाई की वायर कनेक्ट हो रखी है वहाँ से निकाल के कैपेसिटर के दूसरे वाले तार पे लगाना है। इससे क्या होता है जो मोटर होती है वो सीधी चलने लग जाती है। देखिए यहाँ पर मैंने इस कैपेसिटर के और पीले वाले तार पे जो मेन सप्लाई की तार कनेक्ट थी उसे निकाल के मैंने लाल वाले तार और कैपेसिटर के तार से कनेक्ट कर दिया है। अब हम इसे चला के चेक कर लेते हैं। तो जैसे कि Connection से पहले हमारा जो Table Fan चल रहा था उल्टी डायरेक्शन में चल रहा था, घड़ी की उल्टी दिशा में। अब Connection के बाद चेक करते हैं। देखिए जैसे मैंने चलाया जो हमारा Table Fan चल रहा है वो घड़ी की चलती दिशा में चल रहा है। इसका मतलब इसके डायरेक्शन सीधे हो गए हैं। देखिए यहाँ पे एक छोटा सा पन्नी का टुकड़ा ले लिया। देखिए यहाँ पर हवा की वजह से ये उड़ रहा है। इससे पता चल जाता है जो हमारा फ़ैन चल रहा है अब सीधा चल रहा है। तो दोस्तों इस टाइप से आप भी अपने फ़ैन के डायरेक्शन को सीधा कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी इसे इसे Connection करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो Please इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Please मेरे चैनल को Subscribe कर देना। इस Bell icon को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।